अस्सलामुअलैकुम, hello everyone, welcome to my channel food and health. आज मैं आपके साथ आटे की naan khatai की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बहुत ही टेस्टी और खस्ता बनती है। naan khatai बनाने के मैं दो मेथड आपसे शेयर करूंगी जो कि दोनों ही अपने आप में बहुत ही बेस्ट मेथड हैं और जो आपको कन्वीनियंट लगे आप उस मेथड से बना लें। तो चलिए जल्दी से रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चीनी को ग्राइंड करना है। इसके लिए इलायची पाउडर आप इसके साथ ही तैयार कर लें। चार से पाँच इलायची इसमें डाल करके इसको ग्राइंड कर लें और फिर इसके बाद छान लें। अगर कोई मोटा पार्टिकल चीनी का है तो वो छानने से बाहर रह जाएगा और हमारी कुकीज़ में बिल्कुल भी आ, कोई तरह किसी भी तरह की कमी नहीं रहेगी। तो छानना ये बहुत ज़रूरी है, इससे हमारा बैटर बहुत स्मूथ बनता है। तो चीनी छानने के बाद इसको हम साइड रख लेंगे। इलायची को साथ में ग्राइंड करने का एक बहुत ही बेहतरीन टिप है। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है तो इलायची को इस तरह से कर लीजिए ग्राइंड और जो छिलके हैं इलायची के वो भी बाहर रह जाते हैं। एक कप मैंने चीनी को ग्राइंड किया था। अब मैं नाप के एक कप ही देसी घी ले रही हूँ और इसका जो टेक्सचर है देसी घी का वो एकदम मेल्टेड नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा जमा हुआ इस तरह का कुछ होना चाहिए। तो थोड़ी आप पाँच दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दें अगर आपका मेल्टेड है। और उसके बाद फिर इसमें इस तरह से चीनी के पाउडर को मिक्स करना है और इन दोनों को बहुत अच्छे से बीट करना है। इतना अच्छे से बीट करना है इसको कि जो ये बैटर है एकदम फ्रॉदी हो जाए और फ्लफ़ी हो जाए। तो पहले थोड़ा सा कट एंड फोल्ड मेथड से स्पैचुला से मैंने इसको मिक्स किया है। उसके बाद हैंड विस्क की हेल्प से इसको इस तरह से पाँच से छः मिनट के लिए फेंट लिया है। तो इसको फेंटते फेंटते थोड़ी ही देर में हम देखेंगे कि इसका टेक्सचर है एकदम क्रीमी और एकदम लाइट हो जाएगा। फिर इसको टेस्ट करने के लिए आप एक पानी की कटोरी ले लें और उसमें इसको ड्रॉप करके देखें। अगर ये फ्लोट कर रहा है तो इसका मतलब ये एकदम बेहतरीन हमारा तैयार है और इसमें कुछ स्टिफ पीक्स भी बनने लग जाएंगे। अब इसको हम साइड रख देते हैं और ड्राई इंग्रेडिएंट्स को प्रिपेयर कर लेते हैं। उसके लिए छन्ने में आपने डेढ़ कप आटा लेना है। आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं। मैदा से और एकदम वाइट सा टेक्सचर आता है और naan khatai नॉर्मली लोग बनाते हैं, मैदा की होती है, लेकिन हम घर में बना रहे हैं तो इसको एकदम हेल्दी वर्जन हम ले रहे हैं। इसके लिए फिर आधा कप नाप के बिल्कुल मैंने इसमें बेसन भी ऐड कर दिया है और टू टेबल स्पून इसमें सूजी। ये तीन इंग्रेडिएंट हम इस तरह से मिलाएंगे। इसके बाद हम इसमें हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और वन टीस्पून बेकिंग पाउडर भी ऐड करेंगे।
बेकिंग के प्रोसेस में इंग्रेडिएंट्स को छानना बहुत ज़रूरी होता है, इससे एरिएशन अच्छा हो जाता है और हम जो कुछ भी बना रहे हैं, केक है, कुकीज़ हैं, वो सब बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी बनती हैं और एकदम सॉफ्ट बनती हैं। इसके बाद ये जो हमने बैटर अभी बीट करके रखा था, अब हम चीनी और घी का इसको इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी हमें बहुत सॉफ्टली ऐड करना है, बहुत ज़्यादा इसको हमें मथना नहीं है, गूँथना नहीं है, लेकिन इसको इस तरह से मिलाना है कि ये कंबाइन हो जाए। और यहाँ पे एक टिप है जिसका बहुत ख्याल रखना है कि किसी वजह से आपको लगता है कि आपका जो डो है वो बंद नहीं रहा है और इसको मुश्किल हो रही है बांधने में, तो आप इसमें मिल्क वगैरह ना ऐड करें, थोड़ा सा घी इसी तरह से फैट के इसमें ऐड कर दें तो उससे इसमें बाइंडिंग आ जाएगी। तो ये मटेरियल ज़्यादा है इसलिए मैंने छोटे-छोटे इसके फोर बॉल्स बना लिए थे और उसके बाद हम इसको 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे बहुत अच्छे इसमें naan खटाई में या कुकीज़ में हमारी क्रैक्स आते हैं और टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। इसके बाद हम 10 मिनट के बाद फ्रिज से निकाल लेंगे और इसको इस तरह से जब हम ब्रेक करेंगे तो कुछ इस तरह से ये ब्रेक होगा और हम छोटे-छोटे राउंड पेड़े बनाएंगे, बिल्कुल भी फ्लैट नहीं बनाएंगे क्योंकि ये सिकने के बाद अपने आप साइज़ में बड़े हो जाते हैं और फ्लैट हो जाते हैं। तो इसलिए राउंड लेमन साइज़ की बॉल्स बनाएं और इस तरह से अगर आपके पास अपे मेकर है तो उसको घी से थोड़ा सा ग्रीस करें और ये सारी बॉल्स इसमें सेट कर दें। ऊपर से आप कच्चे दूध से इस तरह से ब्रश कर दें और फिर इसकी गार्निश में चॉप किए हुए बादाम या फिर पिस्ता इस ऊपर से इस तरह से लगा दें। फिर एक तवे को पहले से प्री हीट होने के लिए रख दें, उसके ऊपर इस अपे पैन को सेट कर दें और इसको कवर करके 20 मिनट्स के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे छोड़ दें। ठीक 20 मिनट्स के बाद आप देखेंगे कि कुकीज़ का टेक्सचर काफ़ी चेंज हो गया है, कलर में ये डार्क हो गई हैं और साइज़ में भी ये थोड़ी सी फैल गई हैं। अब आपको गैस को बिल्कुल ऑफ कर देना है और तब तक वेट करना है जब तक ये बिल्कुल ठंडी हो जाए, उसके बाद ही इनको निकालना है। अब अगर आपके पास अप्पे मेकर नहीं है, आप या अप्पे मेकर में नहीं बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए फिर दूसरा तरीका ये है कि आप इनको कढ़ाई में बनाएंगे और उसके लिए भी सेम मेथड से मैं ऐसे ही लेमन साइज़ की बॉल्स बनाई हैं, ब्रश किया है मिल्क से, थोड़ा सा इस पर गार्निश में पिस्ता और चॉप किया हुआ बादाम लगाया है और फिर कढ़ाई में मैंने बॉटम में सॉल्ट डाल करके स्टैंड लगा के पहले रख दिया था उसको प्री हीट होने के लिए। अब प्लेट आप कोशिश करें पुरानी सी ले लें और उसमें क्योंकि थोड़ी सी जल जाती है या फिर इसमें फॉइल वगैरह लगा लें आप बेस में और इस तरह से कवर करके रख दें। इसका जो होल होता है लिड का उसको भी सील कर दें ताकि इसकी बिल्कुल भी हीट ना निकले। इसके बाद आप 20 मिनट्स के बाद जब चेक करेंगे तो देखिए बिल्कुल बेहतरीन हमारी naan खटाई तैयार है। इसका भी हम वेट करेंगे, इसको बिल्कुल ठंडी होने देंगे, उसके बाद ही हम इनको निकालेंगे। अगर आप गरम-गरम निकालने की कोशिश करेंगे या चेक करेंगे तो ये बिल्कुल ब्रेक हो जाएंगी।
इसलिए बहुत आराम से ये निकल के आ जाती हैं, आपको वेट करना पड़ेगा इनके ठंडे होने का। आई होप आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी सारी न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त ही हमारी naan khatai रेडी है और ये टी टाइम के लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। इसको आप बच्चे बड़े सभी सभी को ये बेहद पसंद आती है और घर की बनी हुई हर चीज़ बहुत अच्छी होती है और बहुत Healthy होती है। फिर मिलती हूँ ऐसी कोई और Healthy न्यू रेसिपी के साथ। Till then happy cooking, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़।